इस वीडियो में हम जानेंगे ledger क्रिएट करना Excel के अंदर। डिटेल्ड वीडियो होगी कि कैसे हम अपने ledger को अकाउंट वाइज क्रिएट कर सकते हैं और कैसे एंट्रीज को हम यहाँ पर डालेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं कि इसको बनाएंगे कैसे। सबसे पहले हम लिखेंगे जर्नल। यहाँ पर हम अपनी एंट्रीज लिखेंगे। अब यहाँ पर हम लिखेंगे date, account, description, reference, debit और क्रेडिट। यहाँ पर इसको टेबल के फॉर्मेट के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं। इसको सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल टी प्रेस करेंगे, my table has headers इस ऑप्शन को टिक करेंगे और ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये टेबल फॉर्मेट के अंदर चेंज हो जाएगा। आप यहाँ से इसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको क्लियर कर रहा हूँ। इन फिल्टर का यूज़ हमको नहीं है तो इनको हम हटा देंगे। कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस करेंगे, ये फिल्टर हट जाएंगे। अब इनको यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, मर्ज एंड सेंटर, साइज को इंक्रीज कर देते हैं। सेम इनको भी सिलेक्ट करेंगे, इनकी अलाइनमेंट सेंटर कर देते हैं और कलर चेंज कर देते हैं। ये बात हो गई फॉर्मेटिंग की। अब कुछ एंट्रीज पास कर लेते हैं। जैसे फर्स्ट एंट्री हम पास करते हैं कि हमने किसी भी पार्टी को एक बिल दिया। सबसे पहले डेट डालेंगे। डेट का फॉर्मेट आपने यही रखना है। यहाँ पर हम अकाउंट हेड को बताएंगे। जैसे हम एक बिल दे रहे हैं तो हमारी सेल हो गई, तो यहाँ पर हम सेल लिख देंगे, ये अकाउंट हेड हो जाएगा सेल। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में लिख देंगे कि किसको हमने वो बिल दिया। रेफरेंस में लिख देंगे कि क्या बिल नंबर था, अमाउंट डाल देंगे। अब सेम एंट्री हमको राजीव के अकाउंट में भी शो करनी है। यहाँ पर हम इसको बनाने के लिए डबल एंट्री सिस्टम का यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पर सेम डेट आ जाएगी। अब हमने बिल दिया राजीव को, तो राजीव हेड हो जाएगा हमारा। डिस्क्रिप्शन में हम लिख देंगे सेल, रेफरेंस में सेम बिल नंबर आ जाएगा और अमाउंट लिख देंगे। सेम हमने एक सेल करी राजधानी एंड कंपनी को, एक परचेज एंट्री पास कर लेते हैं। एंट्रीज हम ऐसे ही पास करते जाएंगे। बस यहाँ पर हमको ध्यान रखना है कि डेट हम इसी फॉर्मेट में रखेंगे, अकाउंट का हेड बताएंगे, बाकी डिस्क्रिप्शन, रेफरेंस और डेबिट क्रेडिट हम बिल्कुल ध्यान से बताएंगे। एक रिसिप्ट और पेमेंट की एंट्री भी पास कर लेते हैं।
यहाँ पर हमने दोनों एंट्रीज को पास कर दिया है, पेमेंट की और रिसिप्ट की। हमने पेमेंट रिसीव करी राजीव से, तो राजीव का अकाउंट आ जाएगा। जिस बिल के अगेंस्ट में पेमेंट रिसीव हुई वो हमने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया, रेफरेंस दे दिया हमने रिसिप्ट, जितना अमाउंट हमको रिसीव हुआ वो हमने यहाँ पर बता दिया। अब वो एंट्री हमको बैंक में रिसीव हुई तो यहाँ पर बैंक अकाउंट आ जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिख देंगे अमाउंट रिसीव्ड। पेमेंट करेंगे हम टारगस ट्रेडर को, तो अकाउंट में उनका नाम आ जाएगा। जिस बिल के अगेंस्ट में हम पेमेंट करेंगे वो हम डिस्क्रिप्शन में लिख देंगे, रेफरेंस दे देते हैं पेमेंट, अमाउंट डालेंगे, यहाँ पर बैंक अकाउंट आ जाएगा, डिस्क्रिप्शन में हम लिख देंगे अमाउंट पेड, रेफरेंस दे देंगे पेमेंट और अमाउंट लिख देंगे। ऐसे ही एक राजधानी की रिसिप्ट की एंट्री पास करी है। इन दोनों कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, नंबर फॉर्मेट के ऊपर जाएंगे, यहाँ पर ऑप्शन है करेंसी का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे रुपीस का साइन आ जाएगा। अगर आप इस करेंसी साइन को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर इनको सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन है फॉर्मेट सेल्स, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, करेंसी को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर है सिंबल, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जो भी करेंसी सिंबल आप सिलेक्ट करना चाहते हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अब इस रो को सिलेक्ट करेंगे, व्यू टैब के ऊपर जाएंगे, यहाँ पर ऑप्शन है फ्री स्पैन, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे फ्री स्पैन। इससे क्या होगा, क्योंकि हमारे पास एंट्रीज अनलिमिटेड होने वाली हैं, अगर एंट्रीज को हम ऐसे ही पास करते जाएंगे तो यहाँ पर ये जो हेडिंग है ये भी हाइड हो जाएगी। अगर ये ऑप्शन हम यहाँ पर अनेबल कर देते हैं तो ये हेडिंग हाइड नहीं होगी। यहाँ तक ये बात हो गई कि कैसे हम एंट्रीज को पास करेंगे। अब हम चाहते हैं कि ये जो ledger है ये अकाउंट वाइज हमको शो होए। जैसे मान लेते हैं कि अगर हमको सेल का अकाउंट देखना है तो हम सिंपली सेल के ऊपर क्लिक करेंगे और ये हमको सारा सेल का डाटा दिखा देगा। ऐसे ही राजीव का अकाउंट अगर हमको देखना है तो हम सिर्फ राजीव के ऊपर क्लिक करें तो ये हमको सारा राजीव का डाटा शो कर दे। इस तरीके से अब हम इस शीट को क्रिएट करेंगे। हम सबसे पहले कहीं भी टेबल के ऊपर क्लिक करेंगे, इसके बाद हम जाएंगे इंसर्ट में, यहाँ पर ऑप्शन है पिवट टेबल, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये टेबल का नाम आ रहा है। बाकी ये हमसे पूछता है कि आप पिवट टेबल कहाँ पर क्रिएट करना चाहते हैं, तो हम इसको न्यू वर्कशीट के ऊपर क्रिएट करेंगे। यहाँ पर हम सिंपली ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। अब सबसे पहले मैं इन शीट को नाम दे देता हूँ। इस वाली शीट को नाम देते हैं ledger और इस वाली शीट को नाम देते हैं जर्नल।
इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है पिवट टेबल फीड्स। यहाँ पर ये हमसे पूछता है कि आप अपनी रिपोर्ट के अंदर कौन कौन सी फीड शो करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर अपनी सारी ही फीड शो करना चाहते हैं, सबके ऊपर टिक कर देंगे। यहाँ पर अब हमारी सारी फीड शो हो रही है, इनको हम सेट करेंगे। टेबल को सेट करने से पहले एक बहुत ज़रूरी बात कि जब हम टेबल को सेट करेंगे तब हमारा माउस कर्सर टेबल के ऊपर ही रहना चाहिए। अगर हमारा माउस कर्सर कहीं भी टेबल से बाहर रहता है तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन है ये हमको शो नहीं होंगे। इसको सेट करते टाइम हमारा माउस कर्सर टेबल के ऊपर ही रहेगा। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि जो हमारा नेट अमाउंट है वो ऊपर की तरफ आ गया है। इसको सबसे पहले हम नीचे की तरफ लेके जाएंगे। टेबल के ऊपर कहीं भी क्लिक करके रखेंगे, डिज़ाइन टैब के ऊपर जाएंगे, यहाँ पर ऑप्शन है रिपोर्ट लेआउट, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे शो इन टेबुलर फॉर्म। हमारी रिपोर्ट टेबल फॉर्मेट के अंदर चेंज हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हम ledger अकाउंट वाइज क्रिएट कर रहे हैं तो हमारे लिए अकाउंट वाली फीड मेन फीड हो जाएगी। इसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और इसको ऊपर की तरफ मूव कर देंगे। क्योंकि हमको डेट, डिस्क्रिप्शन और रेफरेंस का टोटल नहीं चाहिए तो इनको हम यहाँ से हटा देंगे। इस एरो के ऊपर क्लिक करेंगे, फीड सेटिंग्स, और यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे नन, ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। ऐसे ही डिस्क्रिप्शन में करेंगे और ऐसे ही रेफरेंस में भी कर देंगे। अब यहाँ पर हम देखेंगे ये जो हमारी टेबल है थोड़ी थोड़ी समझ में आने लगी है। कुछ सेटिंग और करेंगे, डिज़ाइन टैब में जाएंगे, रिपोर्ट लेआउट, यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे रिपीट ऑल आइटम लेबल्स। अब यहाँ पर हम अकाउंट की फीड सेटिंग्स को ओपन करेंगे, लेआउट एंड प्रिंट के ऊपर जाएंगे, रिपीट आइटम लेबल्स इसको अनटिक करेंगे और insert blank line after each line label इस ऑप्शन के ऊपर टिक करेंगे, ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। इससे क्या होगा कि यहाँ पर जो हमारे अकाउंट का हेड है ये बार बार रिपीट नहीं होगा। अब हम निकालेंगे इसका बैलेंस। बैलेंस निकालने के लिए हम जाएंगे पिवट टेबल एनालाइज, यहाँ पर ऑप्शन है फीड्स, आइटम्स एंड सेट्स, इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ऑप्शन है कैलकुलेटेड फील्ड, इस ऑप्शन को ओपन करेंगे। यहाँ पर इसको नाम दे देंगे। अभी हम बैलेंस निकालने वाले हैं तो इसको बैलेंस ही नाम दे देते हैं। अब यहाँ पर ऑप्शन है फॉर्मूला का, फॉर्मूला हम पुट करेंगे इक्वल डेबिट, यहाँ पर डेबिट को सिलेक्ट करेंगे, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे, ये सिलेक्ट हो जाएगा। माइनस क्रेडिट, क्रेडिट को सिलेक्ट करेंगे, ओके के ऊपर क्लिक करते ही जो हमारा बैलेंस है उसके लिए अलग से कॉलम ऐड हो जाएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे जो भी हमारा बैलेंस है वो अब यहाँ पर हमको शो होगा।
अब हमारा बैलेंस भी आ गया। अब हम चाहते हैं कि जो हमारे अकाउंट है वो हमको अकाउंट वाइज शो हो जाए, तो उसकी सेटिंग करने के लिए हम जाएंगे पिवट टेबल एनालाइज के ऊपर। यहाँ पर ऑप्शन है इंसर्ट स्लाइसर, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम अकाउंट के आगे टिक करेंगे और ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। सिर्फ अकाउंट को ही टिक करना है, बाकी और कुछ भी नहीं छेड़ेंगे। एक डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ जाएगा। यहाँ पर हम देखेंगे जितने भी हमारे अकाउंट हैं वो यहाँ पर हमको शो हो रहे हैं। जैसे ही हमको किसी का भी डाटा देखना है उस नाम के ऊपर क्लिक करेंगे, उसका डाटा हमारे आगे सारा शो हो जाएगा। हम इस शीट के ऊपर थोड़े से एडिट कर लेते हैं। इसको मर्ज करके यहाँ पर हम लिख देते हैं ledger. यहाँ पर डेबिट, क्रेडिट और बैलेंस में करेंसी साइन ऐड करेंगे। फील्ड सेटिंग के अंदर जाएंगे, नंबर फॉर्मेट, करेंसी को सिलेक्ट करेंगे और ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। करेंसी साइन ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पर हम इसको क्रेडिट और बैलेंस में भी कर लेंगे। यहाँ पर लिखा है sum of debit, sum of credit, sum of balance. यहाँ पर आके एफ टू प्रेस करेंगे। यहाँ पर हम लिख देंगे डेबिट। डेबिट लिखने के बाद स्पेस देंगे और एंटर प्रेस करेंगे। सेम ऐसे ही क्रेडिट पे जाएंगे, एफ टू प्रेस करेंगे, इसको रिमूव कर देंगे, क्रेडिट लिखेंगे, स्पेस देंगे और एंटर प्रेस करेंगे। स्पेस देना ज़रूरी है, नहीं तो ये हमको एरर शो कर देगा। शीट हमारी रेडी हो चुकी है। अब कुछ ज़रूरी बातें हैं जो आपको इस शीट पे वर्किंग करते वक्त ध्यान में रखनी है। यहाँ पर एंट्री डालते वक्त अकाउंट में अकाउंट का हेड ज़रूर बताना है। अब कोई भी एंट्री हम पास करते हैं, चाहे वो किसी पुराने अकाउंट की हो या नए अकाउंट की हो, उस एंट्री को हम यहाँ पर डालेंगे। एंट्री डालने के बाद डाटा टैब के अंदर आएंगे, रिफ्रेश ऑल के ऊपर क्लिक करेंगे, जो भी हमारा डाटा होगा वो अपडेट हो जाएगा, एंट्री सारी अपडेट हो जाएंगी। अगर कोई न्यू अकाउंट की एंट्री हम वहाँ पर डालते हैं, रिफ्रेश ऑल के ऊपर क्लिक करेंगे, जो भी नया अकाउंट होगा वो यहाँ पर ऑटोमेटिक ऐड होता चला जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ये जो प्लस और माइनस के साइन आ रहे हैं, इनको हम हटाना चाहते हैं। इनको हटाने के लिए हम जाएंगे पिवट टेबल एनालाइज के ऊपर। यहाँ पर ऑप्शन है प्लस माइनस बटन्स, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो प्लस माइनस के साइन हैं वो हट जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है फील्ड लिस्ट। अगर इस ऑप्शन के ऊपर अनटिक रहेगा तो यहाँ से ये हट जाएगा।
वहीं अगर ये ऑप्शन सेलेक्ट रहता है तो ये ऑप्शन आपको शो होता रहेगा। जैसा आपको इजी लगे आप उस हिसाब से यहाँ पर ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर है ग्रैंड टोटल। अगर ये अमाउंट जीरो नहीं होता तो इसका मतलब है आपने कहीं ना कहीं एंट्री डालते वक्त कुछ गलती करी है। जब हम सारी एंट्रीज बिल्कुल सही डालेंगे तो ये अमाउंट जीरो आएगा और यहाँ पर जीरो ही होना चाहिए। यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप इस शीट को क्रिएट कर सकते हैं।